नमस्कार, AB STAR NEWS देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सोहन सिंह। तो राफेल डील को लेकर राज्यसभा में रिपोर्ट पेश कर दी है। जी हां, CAG ने अपनी रिपोर्ट पेश कर दी है जिसमें कहा गया है कि जो राफेल डील हुई है वो दो दशमलव आठ छह फीसदी सस्ती है। तो राफेल डील को लेकर लगातार विपक्ष सवाल उठा रहा था, लेकिन जो CAG ने खुलासा किया है वो ये किया है कि जो राफेल डील हुई है वो दो दशमलव आठ छह फीसदी सस्ती है। लेकिन आपको बता दें कि जो रिपोर्ट पेश की है CAG ने, उसमें दामों का खुलासा नहीं किया गया है। कहीं ना कहीं जो दाम होते हैं वो गोपनीयता के सवाल में आ जाते हैं, गोपनीयता का वहां पर सवाल सामने आ जाता है, जिसकी वजह से जो है दामों को खुलासा नहीं किया गया है। और अब देखने वाली बात यह होगी कि आज जो है राहुल गांधी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं साढ़े तीन बजे। उस दौरान क्या कुछ खुलासे निकलकर सामने आते हैं उन पर भी नजर रहेगी। और कहीं ना कहीं राफेल डील को लेकर जो तमाम आरोप प्रत्यारोपों का दौर चल रहा है वो इस लिहाज से भी जरूरी है, क्योंकि अब जो है लोकसभा चुनाव नज़दीक हैं। और आपने प्रियंका गांधी की रैली में भी देखा होगा, कहीं ना कहीं राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने राफेल के कटआउट लहराए थे। साफ तौर पर सीधा संदेश दिया है कि वो राफेल के मुद्दे पर सरकार को घेरने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ने वाला, वो, वो राफेल को लेकर किसी भी तरह की कोताही नहीं बरतने वाले। तो अगर बात करें समीकरणों की, तो क्या समीकरण बन पाएंगे राहुल गांधी के पक्ष में? क्या जो जनता है वो राफेल, राफेल के मुद्दे को लेकर के कांग्रेस को वोट देगी? वो देखने वाली बात होगी, क्योंकि कहीं ना कहीं अभी भी कई लोग ऐसे हैं जिन्हें राफेल डील के बारे में पता ही नहीं है। हालांकि जब सबसे पहली बार राफेल को लेकर के राहुल गांधी ने आरोप लगाए थे तब लोगों में इतनी जागरूकता इस डील को लेकर नहीं थी, लेकिन जैसे जैसे अब जो मामला लगातार तूल पकड़ रहा है तो कहीं ना कहीं लोग राफेल के बारे में पढ़ भी रहे हैं, लोग उस डील को समझने की कोशिश भी कर रहे हैं और कहीं ना कहीं ये कांग्रेस के फेवर में जरूर जाएगा। लेकिन जो ग्रामीण इलाके हैं, जो दूर दराज के इलाके हैं, जिन जहां तक जो है इत, इतनी ज, जिन लोगों में इस, इसकी समझ नहीं है, क्या वो वोट बैंक राहुल गांधी जुटा पाएंगे, उस पर भी नजर रहेगी। और कहीं ना कहीं लगातार राहुल गांधी इस मुद्दे को लेकर प्रचार कर रहे हैं, लेकिन क्या प्रचार इतना हुआ है कि लोग इस डील को समझ सकें? तमाम पहलू हैं और आज कौन से खुलासे राहुल गांधी करेंगे उस पर भी नजर रहेगी। लेकिन कहीं ना कहीं वोट की राजनीति राफेल के मुद्दे को लेकर के लगातार हो रही है। द हिंदू की रिपोर्ट को लेकर के सबसे पहले जो है राहुल गांधी ने आरोप लगाए थे। उन्होंने कहा था कि चौकीदार चोर है, राफेल डील में चोरी की गई है। और द हिंदू में जो कहा गया था उसके मुताबिक जब राफेल डील हो रही थी तो उस वक्त प्रधानमंत्री ने हस्तक्षेप किया था। जो रक्षा मंत्रालय है उसने उसके कहने के बावजूद जो है प्रधानमंत्री ने जो है हस्तक्षेप किया था और राफेल डील में मनमानी की थी। एचएएल के बदले जो डील है वो अंबानी की कंपनी को दिलवाई गई थी। वहीं CAG की रिपोर्ट को लेकर के भी विपक्ष ने सवाल खड़े किए थे। आपको बता दें कि जब CAG की रिपोर्ट सामने नहीं आई थी, आज तो राज्यसभा में पेश कर दी गई है, लेकिन जब सामने नहीं आई थी तो राजीव महर्षि जो CAG के प्रमुख हैं उनको लेकर के भी विपक्ष ने लगातार सवाल किए थे। साफ तौर पर कहा था कि जो राजीव महर्षि हैं, जब डील हुई थी उस वक्त वो मुख्य वित्त सचिव थे, तो ऐसे में जो उनकी जब वो रिपोर्ट पेश करेंगे तो कहीं ना कहीं अनियमितता सामने आ सकती है। तो अब खुलासा हुआ है, अब राहुल गांधी क्या कहेंगे वो भी देखने वाली बात होगी। और अब सबसे अहम जो हम कह रहे हैं लगातार कि वोट बैंक की राजनीति कहीं ना कहीं इस पर भी निर्भर करती है, क्योंकि कहीं ना कहीं जब राफेल को लेकर लोग वोट डालने जाएंगे तो क्या जिस भ्रष्टाचार के मुद्दे पर मोदी सरकार सत्ता में आई थी, क्योंकि आपको याद होगा जब 2014 के चुनाव हुए थे कहीं ना कहीं विकास के मुद्दे पर जो है मोदी सरकार सत्ता में आई थी, भ्रष्टाचार के मुद्दे पर सत्ता में आई थी, और जब उस वक्त टू जी स्कैम हुआ था तो कहीं ना कहीं वो लोगों के मन में स्ट्राइक किया था। तो क्या अब राहुल गांधी राफेल पर वोट बटोर पाएंगे? क्या राहुल गांधी जनता को समझा पाएंगे कि राफेल डील है क्या? क्योंकि अब मोदी सरकार के पास काट क्या है इसके? क्या मोदी सरकार विकास की बात करेगी? क्योंकि अभी जो चुनाव हुए थे उसमें मोदी सरकार विकास की बात करती हुई नजर नहीं आई थी। कहीं ना कहीं जो जाति के मुद्दे थे वो उठाए गए थे, हनुमान की जाति बताई गई थी, तो तमाम इस तरह की बातें सामने निकल कर आई थी। तो क्या मोदी सरकार अब इस चीज़ से बचेगी, वो देखने वाली बात होगी, क्योंकि कहीं ना कहीं मोदी सरकार जानती है कि अब उसे अपने काम का हिसाब भी देना होगा, कांग्रेस पर ही आरोप लगाकर काम नहीं चलने वाला। इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम अहम खबरों के लिए आप देखते रहिए AB STAR NEWS. मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।